नमस्कार, स्वागत है आपका Day and Night News के अखबारों के शो फ्रंट पेज में। आज हम अखबारों की सुर्खियों के साथ फिर से हाजिर है। हमारे साथ अखबारों की सुर्खियों पर चर्चा के लिए मौजूद है हमारे स्टूडियो में वरिष्ठ पत्रकार विजय सहगल जी। सबसे पहले सहगल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे स्टूडियो में आए।
नमस्कार। धन्यवाद।
जी, तो शुरुआत करना चाहेंगे आज की हेडलाइंस से। जो हेडलाइंस क्या कहती हैं आज? ज़्यादातर हेडलाइंस ये कहती हैं कि देवयानी लौटी हैं और जी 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 वही मुख्य समाचार है।
हाँ वो जन हाँ उसकी वापसी हुई है और वही मुख्य समाचार है आज के समय।
सभी अखबारों ने अपने पहले पन्ने पर ही उसको जगह दी है, चाहे वो ऊपर हो नीचे हो। स्पेशल Coverage की वजह से ऊपर नीचे जगह दी गई है, लेकिन दी गई है। टाइम्स ऑफ India ने पहली खबर बनाई है इसको, उन्होंने लिखा है कि as Khobragade returns, India ask US to recall diplomat of same rank. Bharat ने भी एक सख्त कदम उठाते हुए जी जी
हम्म हम्म। हाँ जवाबी कार्रवाई की है, जवाबी कार्रवाई की है कि भाई अब आप उसको बुलाओ। और ये राजनयिक जिसको बुलाने की बात की गई ना, भेजने की बात की जा रही है, कुछ वर्ष पूर्व शायद ग्यारह साल पहले भी उसके साथ कुछ ऐसा हुआ था।
जी हम्म हम्म जी जी इन्होंने जो लिखा है वो जो सब हेडिंग में लिखा है कि hubby kids stay back, family faces trouble. तो ये परिवार वालों के लिए एक अ, संगीन अ, समय है कह लीजिए कि उनको वहाँ जी
हाँ। हाँ उनके लिए दिक्कत तो हो ही जाती है, सुविधा भी हो जाती है, लेकिन जब कानून की बात आती है, जब अमेरिका को अपने कानून प्रिय हैं,
जी तो शायद भारत को भी होने चाहिए।
भारत को भी उतने होने चाहिए, ये ये ना लगे।
जी, और भारत की ये तलखी या सख्ती कह ले वो बेवजह नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
भास्कर जी भास्कर ने भी अपनी हेडलाइन बनाई है, वो ये है कि अमेरिका को जैसा को तैसा वाले अंदाज में जवाब, देवयानी स्वदेश लौटी, भारत ने यूएस डिप्लोमेट को किया निष्कासित, तैंतीस साल बाद दिखाई ऐसी सख्ती।
बेवजह नहीं है। हाँ। हाँ।
ये जो इनका जी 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 तैंतीस साल बाद सख्ती दिखाई।
हाँ तैतीस, मैं ग्यारह कह रहा था, तैतीस बात
हिंदुस्तान टाइम्स की जो हेडलाइन है आज की वो ये कहती है कि Devyani charged sent home, India orders US diplomat out. ये
इसमें एक, इसमें अमर उजाला ने बीच में दिया है और ये बात ठीक लगती है मुझे कि ओबामा ने ये विश किया है, वो अभी भी मानते हैं कि दोनों देशों के संबंध इन बातों के बाद हाँ सुधरने चाहिए, मजबूत होंगे।
जी हम्म हम्म जी सुधरने चाहिए और वक्त की दरकार है शायद, दोनों देशों की मजबूरी है, आपसी रिश्ते हमेशा अच्छे रहें।
और हम हाँ हाँ हम दोनों हम दोनों जो है भारत अमेरिकी संबंधों पर काफ़ी हमने काम किया है और ऐसा करते रहेंगे।
जी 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 ट्रिब्यून की जो हेडलाइन है वो ये कहती है India expels US diplomat after Devyani indicted in NC tit for tat.
जी,
इनकी जो सब हेड है वो ये कहती है tit for tat, New Delhi takes tough stance as Khobragade flies home. तो ज़्यादातर हिंदी की जो आपके पास
बीजेपी ने एक और बात कही है कि वो उस तरह से देखा, भाजपा ने कहा कि भारत को मिली है पराजय।
जी जी
मैं समझता हूँ ऐसी बातों में ना जय और विजय, जय और पराजय की अलावा ये देखना चाहिए जो सिद्धांत हैं वो तो ठीक है, उन पर मुद्दे पे उठाया है और आपने उस पर टिट फॉर टैट किया है।
जी जी। जी। टिट फॉर टैट किया है।
हाँ तो एक लेसन तो हो गया।
जी, और हिंदू ने लिखा है कि diplomatic immunity brings Devyani home. और दिव्य हिमाचल ने लिखा है अमेरिका को बड़ा झटका, देवयानी सुरक्षित आई, भारत ने यूएस राजनयिक को निकाला। दैनिक ट्रिब्यून ने भी लिखा है देवयानी पर मुकदमा, भारत लौटी, वरिष्ठ अमेरिकी राजनयिक निष्कासित, तैंतीस साल भी हुई थी कार्रवाई।
अभी भी अभी भी देवयानी के खिलाफ मुकदमा तो खड़ा है, वो उस पर कार्रवाई तो हो सकेगी।
जी जी, जिसमें जो टाइम्स ऑफ India में आज सब हेडर था कि फैमिली और जो किड्स हैं वो अभी वहीं पर हैं और उनको शायद दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।
हाँ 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 हाँ
तो आज की हेडलाइन आज अखबारों में सब यही रही है, लेकिन मैंने देखा है कि आज के अखबारों में ज़रूरी नहीं है कि इसी खबर को पहली जगह दी गई है। कई अखबारों ने पहली खबर अपनी अलग बनाई है जो उनकी स्पेशल है, जैसे कि Indian एक्सप्रेस की एक स्पेशल है आज की।
हाँ ये बहुत महत्वपूर्ण है।
जी, ये स्पेशल इनका ये है कि जस्टिस एस कुमार जो स्वतंत्र कुमार है, कल इसी अखबार में मैंने वो स्पेशल रिपोर्ट देखी थी और आज इसी का फॉलोअप है।
हाँ उनके खिलाफ।
Put his right arm around me, जो अलेज कर रही हैं महिला इंटर्न।
हाँ ये किया है, वो भी उसी तरह कोई आ, उसकी ट्रेनिंग थी जो वो हाँ हाँ हाँ
हम्म जी, जस्टिस गांगुली की तरह ये मसला है। इन्होंने कहा कि ये ऐसे मसले को नहीं जाने देंगी। इन्होंने जो let me depose without fear ex N U J S student rights to chief justice A S G Jaising says will take case to logical conclusion. वो चाहती हैं कि कुछ इसका हो। हालांकि एक जो कोट किया है इन्होंने इसी अखबार ने जस्टिस स्वतंत्र कुमार को भी, जो कि आरोपी हैं, उन्होंने लिखा है कि allegations are totally incorrect. I am getting to know only from you that such an affidavit has been sent by her.
हाँ हाँ
Please don't publish it as it may have serious consequences. I don't remember if she was an intern. इन्होंने पहचानने से भी इनकार कर दिया।
हाँ देखिए उन्होंने अपना पक्ष दे दिया। और दूसरी बात ये है कि इन मामलों से अब ये लगता है, रोज़ आ रही हैं ऐसी सी बातें, इससे ये लगता है कि अब महिला इस दृष्टि से और जागरूक हो गई, क्योंकि कानून आ गया है।
जी जी हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट देश ने उस कानून को तैयार किया है वर्किंग वीमेन के लिए खास करके, तो ये इस तरह की हैरेसमेंट रुकनी चाहिए।
जी जी
अब देखो ना वेस्ट बंगाल में क्या हुआ, जस्टिस गांगुली को आखिर छोड़ना पड़ा, पद छोड़ना पड़ा है।
हम्म जी जी छोड़ना पड़ा। लेकिन इससे कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट जैसी जो संस्था है हमारे देश की सर्वोच्च न्यायालय, उसकी छवि कहीं ना कहीं धूमिल हो रही है।
नहीं, छवि इसकी कुल मिला के नेहा जी मैं ये कहना चाहूँगा कि ये न्यायपालिका की कुल छवि की बजाय तो इंडिविजुअल केसेस हैं, पर कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं कि जो कानून बनाते हैं, जो कानून को इम्प्लीमेंट करते हैं, अगर वहीं उन्हीं की छत्र के नीचे ऐसा होगा तो और हाँ that shows के भाई उनको भी थोड़ा सा इस बारे में गरिमा का और मर्यादा का ये सवाल तो ज़रूरी है।
हम्म हम्म जी जी, वो कितने सीरियस हैं और उनकी पर्सनल जी जी जी, तो Indian सोसाइटी का ही वो हिस्सा है, उन्हें भी यही माना जाना चाहिए कि उस जी बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं वो उससे भिन्न नहीं है, उन्हें कोई छूट नहीं है।
जी, उनको कोई छूट नहीं। और अब ये मामला क्या टर्न लेता है जस्टिस गांगुली की तरह इन्हें भी।
नहीं, वो तो इट will go on मतलब अब न्याय तो ये देखना है, न्यायपालिका को ही देखना है कहाँ क्या हुआ और उसके लिए किसको कितना कैसा दंडित किया जाता है है ना?
जी। जी जी जी।
और
रीजनल हेडलाइंस की ओर बढ़ते हैं सहगल जी। तो आज जो रीजनल हेडलाइंस मैंने जो अखबारों में देखी हरियाणा के लिए पहले पन्ने पर, वो ये थी जो हाई कोर्ट ने हरियाणा सरकार को फटकार लगाई है और गुड़गांव में, जी गुड़गांव में जो लैंड अक्वायर की थी इन्होंने सरकार ने लगभग सौ करोड़ की, उसको स्क्रैप कर दिया है इन्होंने।
हाँ वो बड़ा महत्वपूर्ण है।
वर्डिक्ट जो टाइम्स ऑफ India का पहले पन्ने पर ही है ये खबर, इन्होंने लिखा है वर्डिक्ट बॉक्स में डाल के बताने की कोशिश की है। SC quashes Haryana's 2009 notification acquiring 1400 acres from 8 villages for developing sector 58 to 63 in Gurgaon. जो उसका प्रभाव क्या पड़ेगा, उन्होंने लिखा है कि flagging realty sector will be hit.
हाँ।
Developers REO, Nova, M three M, M R M G F, Krish Buildtech, Commander Realtors और Anant Raj among those with plots in this land. तो बिल्डरों को एक झटका है।
हाँ देखिए ये है और दूसरा एक ये तो बराबर चलता रहा है। हालाँकि हरियाणा ने लैंड एक्विजिशन बिल, भूमि अधिग्रहण बिल पास किया है और उसमें ये भी कहा है कि किसानों के हितों की रक्षा करेंगे, लेकिन इस तरह बिल्डर कौड़ियों के भाव ज़मीन लेके वो
हम्म। जी जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। उसके अलावा अमर उजाला में इन्होंने पेज थ्री पर इसी खबर को दिया है, हरियाणा की ही ये जो खबर है, सरकार को किस तरह से हाई कोर्ट ने फटकार लगाई है। जी, पेज नंबर तीन पर है अमर उजाला में।
हाँ। गुड़गांव में सौ एकड़ भूमि का अधिग्रहण रद्द।
जी।
हाईकोर्ट ने कहा कि जनहित के लिए नहीं ली गई ज़मीन और आठ गाँव की भूमि अधिग्रहण की सूचना, अधिसूचना रद्द की गई है।
हम्म। जी, रद्द कर दी। जी।
ये 2009 और 210 में जारी हुई थी।
हम्म।
उसके बाद तो उसने और ब्यौरा दिया है गाँव के कैसा कैसा हुआ है।
जी। जी।
इसकी पृष्ठभूमि में मैं समझता हूँ जो वाड्रा वाड्रा कांड और जिसको लेके
हम्म हम्म हम्म। जी, जो चल रहा है।
चल रहा है, जो आईएएस अधिकारी हमारे जो खेमका जो लड़ाई लड़ रहे हैं, जहर लड़ रहे हैं, वो भी है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
और देश में एक समान नीति तो बननी चाहिए, किसान के हितों की रक्षा बड़ी ज़रूरी है।
जी। जी। जी, लैंड एक्विजिशन के आरोप लगते रहे हैं हुड्डा सरकार पर भी, हालाँकि वो कहते हैं कि मुआवजा हम बाकी जगहों से ज़्यादा।
हाँ। Punjab
हरियाणा से जो हाई कोर्ट वाली खबर थी उसी पर मेरे पास दैनिक भास्कर है, इन्होंने पेज नंबर चार पर हाई कोर्ट के उसी फैसले को लिखा है। इन्होंने लिखा है कि गुड़गांव के गांव उल्लावास में भूमि अधिग्रहण की अधिसूचना खारिज। इन्होंने बॉक्सेस बनाकर बताया कि क्या है ये मामला, ये है मामला। फिर राजीव गांधी ट्रस्ट को मिली थी राहत, अधिग्रहण की स्थिति क्या थी और इस तरह से बताने की कोशिश की गई है। उल्लावास गांव का जिक्र बहुत आया था क्योंकि राजीव गांधी ट्रस्ट, जी तो
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मतलब कोई बड़े बड़े नामों पे, उस बड़े परिवारों पे वो फ्रंट पे रख के आप।
जी जी।
एक मैं इसमें और जोड़ता हूँ कि Punjab का भी आज समाचार है, उनके किसानों ने भी जो भूमि अधिग्रहण की जा रही है वो ये Chandigarh के आसपास के किसान हैं, उन्होंने रिजेक्ट किया, उन्होंने कहा हमें ज़्यादा मुआवजा चाहिए।
हम्म। जी। जी जी।
ये बड़ी देर से एक मामला चलता आ रहा है,
जी। जी, देश में वैसे भी किसानों से ज़मीनें ली जा रही हैं, लेकिन मुआवजा पर वो संतुष्टि नहीं जता रहे हैं।
नहीं होता उनको, नहीं, नहीं होते। हाँ।
तो भले ही नया कानून आ गया हो, लेकिन इसका प्रोटेस्ट लगातार जारी है। हरियाणा से ही दैनिक भास्कर में चार नंबर पर ये पेज नंबर चार पर एक खबर है, जो सावित्री जिंदल थी, उन्होंने कल मेयर की बैठक ली थी और जो नए नगर निगम बनाए गए थे उसमें कैसा कामकाज चल रहा है उसको उसकी टोह लेने की कोशिश की थी, लेकिन कोई भी काम न करा पाने से हैं दुखी। ज़्यादातर मेयर जो हैं वो खुश नहीं हैं और मंत्री की बैठक के साथ बाद भी खुश नहीं दिखे।
<clears throat> वो तो मैं समझता हूँ दिल्ली से सबक लेना चाहिए, क्लू लेना चाहिए हमें, ले नहीं रहे वो ले ना उसमें।
जी। जी, लेकिन ले नहीं रहे हैं। जी जी। उसके अलावा आज Punjab से जो खबर छापी गई है प्रमुखता से सभी अखबारों में, ये ये है कि किस तरह से जो Punjab कांग्रेस के कैप्टन अमरिंदर हैं, उनको जो Punjab कांग्रेस के अध्यक्ष हैं बाजवा की जो मांग है सीबीआई जांच की ड्रग्स तस्करी को लेकर, वो रास नहीं आ रही, उन्होंने विरोध किया है।
हम्म
बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है ये अपने आप में, ये गुटबाजी को दर्शाता है।
नहीं ये हाँ गुटबाजी को भी दर्शाता है और कुछ इसमें <clears throat> मुझे लगता है कुछ रिजर्वेशंस भी हैं।
जी।
एक एक अधिकारी, पुलिस अधिकारी जो भी था वो, उसने इतना बड़ा इतना बड़ा वो किया और तस्करी की और उसमें बड़े बड़ों का नाम लिया गया, ड्रग माफिया वो चलाता रहा।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो रादर इन सबको सहयोग दे के ये चीज़ बाहर लानी चाहिए, भाई कौन है।
जी।
ऐसा तो नहीं कि हम में सब हम नंगे वाली स्थिति तो नहीं है।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल।
मतलब ऐसे तो तालाब को मैला करने के लिए एक मछली काफ़ी है, लेकिन यहाँ तो कई मछलियों का जिक्र है।
हम्म। जी।
तो I think rather इसमें रिजर्वेशंस के बजाय they should come out of there.
hmm. ji, Punjab से जो अमर उजाला ने छापी है वो पहले पन्ने पे लिखा है, Punjab कांग्रेस को कैप्टन का तगड़ा झटका, कहा ये मांग करने वाले अपराधी तथ्यों के खिलौने हैं। जो लैंग्वेज है कैप्टन अमरिंदर साहब की वो भी इंटरेस्टिंग है। पटियाला के एसएसपी मान की पीठ थपथपाई, उन्होंने भरोसा जताया है। भा, भास्कर ने भी पं, Punjab से खबर को ली है, वो ये ली है जो पहले पन्ने पर, वो ये है कि बादल जो है मुख्यमंत्री बादल Punjab के, उन्होंने कहा कि चरमपंथियों को बढ़ावा न दे एनआरआईज। एनआरआईज का जो सम्मेलन था उसमें
हाँ, कई बातें सामने आई हैं। वो सहयोग की भी बात है कि भाई आप इन्वेस्ट करिए, है ना, तो उसमें आपको बेहतर सुविधाएं मिलेंगी।
जी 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 उसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स ने Punjab से जो अपनी पहली खबर ली है वो ये ली है कि captain opposes Cong demand for CBI probe.
ये उन्होंने इसको पहली खबर बनाई है और कौन क्या कहता है, कैप्टन अमरिंदर को भी कोट किया है, प्रताप सिंह बाजवा को भी कोट किया है और जगमीत सिंह बराड़ जो फॉर्मर एमपी हैं उनको भी कोट किया है। तो किस तरह से डिस्प्यूट चल रहा है Punjab कांग्रेस ने में वो खबर प्रमुखता से छापी गई। हिंदुस्तान टाइम्स ने हिमाचल से भी एक खबर को पहले पेज पर जगह दी गई है, वो ये है कि Kangra MP Sushant quits BJP Lok Sabha seat.
हाँ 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 ये बड़े सिद्धांति हैं, मैं जाती हाँ।
जी जी राजन सुशांत जी जी।
और ये शाह नहर का आंदोलन एक चला था, इन्होंने चलाया था।
जी।
ये अपने आप में बड़े रेडिकल हैं और कुछ मुद्दों को लेकर समझौता नहीं कर रहे हैं तो इन्हें इसलिए पूरी नकार किया।
हम्म।
अभी ये अभी ये क्लियर नहीं है what next.
हम्म। अ, इनकी इनकी खबर हमारे Channel पर भी चल रही है। उनका जो बयान मैंने सुना, उन्होंने ये कहा है कि शांता कुमार भी भ्रष्टाचारियों के साथ मिल गए हैं। तो बड़ा रोष दिख रहा था उनकी बातों से कि पहले तो वो शांता कुमार के करीबी माने जाते थे, उनके गुट के माने जाते थे, लेकिन अब वो शांता कुमार को भी पसंद नहीं कर रहे हैं।
बहुत करीबी थे, बहुत करीबी मैं जानता हूँ हाँ।
और जी।
हाँ तो ये तो पार्टी को देखना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि वो करप्शन के खिलाफ भी बात उठाई है उन्होंने, धूमल को भी लपेटा उन्होंने।
हम्म। जी जी जी।
Himachal Pradesh has become a private limited company of Dhumal, है ना?
Dhumal and Anurag Thakur ji. Divya हिमाचल जो कि वहाँ की का अखबार है, उन्होंने पहली खबर बनाई है इसको, पहले पेज पर दिया है कि पद पार्टी से पलायन, पद से भी पार्टी से भी पलायन कर चुके हैं राजन सुशांत जी।
तो हाँ।
भाजपा की प्राथमिक सदस्यता, लोकसभा सदस्यता से भी इस्तीफा दिया है। कहा है प्रदेश भाजपा नेताओं में नैतिकता की कमी है, अब हूँ आज़ाद, भ्रष्टाचारी को करूंगा बेनकाब, आप में जाने की संभावना से इनकार नहीं किया है।
ऐसा हाँ
जी
हाँ यही मैं कहना चाह रहा था, what next.
Ji, what next.
I think इस तरह के लोग अगर जैसे आपके साथ हो रहा है, लोग भर्ती हो रहे हैं, बहुत लोग आ रहे हैं, बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, और शायद 26 जनवरी तक वो भर्ती जो है ना, मतलब वो सदस्यता भी मुफ्त रखी गई है, काफ़ी जोर शोर से चल रहा है।
जी। हम्म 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 जी। जी। इसके इसके अलावा अमर उजाला में आज एक खबर छापी गई, वो हिमाचल से ही, अगर आपके पास अमर उजाला है तो उसमें पेज नंबर पाँच पर है ये खबर, जो वीरभद्र सिंह है उनके खिलाफ आप पार्टी के प्रशांत भूषण, पेज नंबर फाइव पर है, वो फिर से दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गए।
हाँ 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 बोलिए बोलिए। हाँ अच्छा, हाँ वो मतलब अच्छा अच्छा, वो जोशी को लेके,
जी, पेज नंबर पाँच पर प्रशांत भूषण हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के खिलाफ फिर पहुंचे हाईकोर्ट।
हाँ।
जी, ये रहा।
हाँ ये है ना, वीरभद्र के खिलाफ फिर याचिका दायर, हाइडल प्रोजेक्ट मामले में प्रशांत भूषण पहुंचे दिल्ली हाईकोर्ट और नए तथ्यों की खुलासा किया, सीबीआई की जांच कराओ।
जी जी। हम्म हम्म जी।
वो ये बार बार आता रहा है कि कोई कंपनी को हाइडल पावर प्रोजेक्ट में एक कोई कंपनी है Messrs venture energy
हम्म जी
technology private limited की तरफदारी और भ्रष्टाचार के कुछ खुलासे हैं, तो वो सामने आए हैं।
हम्म हम्म तो एक और एक तरफ से जहां भाजपा तो दबाव बना ही रही है वीरभद्र सिंह पर भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर, और आप पार्टी के प्रशांत भूषण की याचिका ऐसे में काफी मायने रखती है।
मायने रखेगी अब उस पर आगे क्या होता है, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा है ना कि उन्होंने इससे, इस कंपनी से कर्ज भी लिया, ये समाचारों में रहा।
जी जी, तो वही जी, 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 बिल्कुल।
एक समाचार ने तो यहाँ तक कहा था कि पेड़ सेब पैसे पेड़ पे लगते हैं, करोड़ों की।
जी। जी। जी, जी। सेब का जो ट्रांसफ़र किया उन्होंने स्कूटर और डीजल टैंकरों में।
हाँ हाँ, वो दिखाया था कि सेब से इतनी आमदनी हो गई, इतनी आमदनी हुई जो अमूमन नहीं लगती है।
जी अ, जी, उसके अलावा अब हम स्पेशल Coverage पर जाएं तो आज अमर उजाला जो आपके पास ही पड़ा हुआ है, उसमें आज स्पेशल Coverage है ये कि सरकारी कर्मी रहे पूर्व सैनिकों की विधवाओं को मिलेंगे दोनों पेंशन।
हाँ, ये बिल्कुल Exclusive है और अमर उजाला का अपना एक मंच है जो मुख्य बड़ा अच्छा है ये, कभी हम भी सोचते रहे थे।
जी। जी। जी।
तो आपके सवाल और सीएम के जवाब में एक सीधा संपर्क होता है।
हम्म, हम्म।
एक तो होता है दरबार लगते हैं, आप जाओ भीड़ में, तो ये बड़ी अच्छी बात है, it's a very good move कि
जी, जी, जी। ji. जी, जिस तरह से दिल्ली में जनता दरबार केजरीवाल चला रहे हैं, वैसे इन्होंने कोशिश की है पेपर के जरिए।
हाँ हाँ, वे तो ये तो चिट्ठी लिखते हैं, फिर वो महकमे से बात करते हैं।
जी।
और ये, ये सरकारी अभी इन्होंने जो दिया है वो सैनिक, एक सैनिक की विधवा ने लिखा था पत्र कि उसके, उनके पति गुजर गए, उसके बाद की दो पेंशन उसे मिलनी चाहिए, एक तो आर्मी से मिलती है, एक जो सेना में ये राज्य सरकार की नौकरी के अंदर पशु चिकित्सक कुछ ऐसे थे सहायक, तो उसका भी मिलना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। हम्म। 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 जी, जी। हम्म, हम्म।
तो ये अच्छी बात है, उन्होंने कहा भाई दोनों आपको देंगे
जी। जी, तो एक अच्छा इनिशिएटिव हरियाणा सरकार की ओर से।
है। हालांकि ये सैद्धांतिक रूप से एक ही पेंशन मिलती है, you can get, हाँ, पर इन्होंने किया, अच्छी बात है, और भी करें।
जी। जी, सैद्धांतिक रूप से सही नहीं है, लेकिन हरियाणा के मुख्यमंत्री ने माना है, अच्छी बात भी है और समय की दरकार भी कह लें।
और हाँ, और पूर्व सैनिकों की और विधवाओं की बात है तो
जी। जी, सहगल साहब, आज संपादकीय में क्या खास लगा आपको?
मैं समझता हूँ कि आज भी कुछ एडिटोरियल्स ने
हम्म।
अलग अलग चीज़ें उठाई हैं और मैं इसका जिक्र करना चाहता हूँ।
जी।
देव हिमाचल में ये जो यहाँ चला है सैफई का, उत्तर प्रदेश में जो महोत्सव चलता है, राग राग रंग और पता नहीं क्या क्या उत्सव के नाम पे जो बड़ा फूहड़ प्रदर्शन हुआ है सांस्कृतिक संस्कृति के नाम पे, उस पर एडिटोरियल इसमें भी दिव्य हिमाचल ने भी लिखा, मैंने मैंने लिखा है, ये कैसा समाजवाद, ये क्या समाजवाद है कि एक तरफ तो मुजफ्फरनगर के जो पीड़ित हैं, दंगा पीड़ित हैं, वो अपनी सुविधाओं के अभाव अभाव में ठंड से ठिठुर रहे हैं, कुछ बच्चे मरे हैं, और आप अपने इतना इतना जश्न मना रहे हैं।
दिव्य हिमाचल में, जी। सैफई का, जी। जी। जी, जी। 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 हम्म। राहत शिविरों में ठंड से ठिठुर रहे हैं। जी, जी, कुछ
तो हाँ, राष्ट्र में
रास रंग में डूबे हुए हैं। उसी पर दैनिक ट्रिब्यून में पेज नंबर दो पर ये एक अच्छी डिटेल रिपोर्ट छापी गई है, सैफई पर सरकार की सफाई, किस तरह से जो अखिलेश यादव हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, वो सफाई दे रहे हैं। दैनिक ट्रिब्यून में पेज नंबर दो पर रंगीन तस्वीर के साथ मीडिया पर आरोप लगा रहे हैं।
मीडिया पे के मीडिया करता है जो कुछ करता है, मतलब हर ठिकरा जो है मीडिया के।
जी जी जी। मुजफ्फरनगर में दर्द, सैफई में समाजवादी नाइट्स, सितारों के ठुमकों पर भी उठे सवाल। खर्च का गलत प्रचार हुआ, कलाकारों से नहीं मुझसे पूछे सवाल। ये अखिलेश यादव कलाकारों को डिफेंड भी करते नजर आ रहे हैं।
असल में ये पारिवारिक रूप से ये कार्यक्रम कई सालों से चलता आ रहा है, लेकिन आज ये इसलिए आपत्तिजनक हो गया है कि मुजफ्फरनगर में जो कुछ हुआ है उसके बाद इतने मौज मेला तो समझ में नहीं आता।
जी। जी जी। जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
वो जो बिग बॉस और वो जो बुलाए गए वहाँ से करोड़ों रुपए उन पे बहाया गया, उनमें से कुछ अंश उनके उन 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 पे प्रभावितों पे व्यय होता तो कितना अच्छा होता।
हम्म हम्म। जी। तो शायद उनकी ज़िंदगी आप थोड़ी बेहतर होती है।
क्या माधुरी दीक्षित और क्या वो, हाँ क्या सलमान खान, अब वो लाख सफाई दें, लेकिन आपको आपको कोई मूल्यों का और मान्यताओं का, नैतिकता का कोई तकाजा नहीं, आप तो बस नाच गा लिए और
जी बिल्कुल। सफाई दे डिफेंड कर रहे हैं। जी। हम्म। जी। जी। उसके अलावा संपादकीय आज देवयानी की वापसी पर भी काफ़ी संपादकीय छापा गया है।
हाँ ये है।
वो द हिंदू में भी है, दैनिक जागरण में भी है, दैनिक ट्रिब्यून में भी है। और दैनिक ट्रिब्यून का जो आज का संपादकीय है वो कहता है कि देवयानी की वापसी के मायने क्या है। पेज नंबर आठ पर है आज इनका एडिटोरियल।
हाँ।
लिखा है कि रिश्तों में सुधार वक्त की दरकार है, ये आज इनका एडिटोरियल कहता है। द हिंदू का एडिटोरियल अगर देखें तो वो भी कहते हैं कि लिटिल टू सेलिब्रेट, ये पेज नंबर सात पर है।
हाँ वही, हाँ हाँ।
जी। पेज नंबर आठ पर है द हिंदू का एडिटोरियल। ने लिखा है little to celebrate, Devyani Khobragade's return to India without having to go through a trial and possible imprisonment in the United States is a relief as it brings to an end an episode that threatened to engulf the entire spectrum of bilateral relations.
हाँ ये जो बात हम कह रहे थे, इसमें ये उसके साथ आए, टोपियों का भी एक अच्छा कार्टून है।
जी। जी।
अमर उजाला ने उस पे जो कोयला खदानों पे जो चीज़ें बात आई है वो उस पर एडिटोरियल लिखा है, बढ़ती कालिक।
जी जी। जी। जी बिल्कुल। और दैनिक जागरण अगर है आपके पास, उसमें भी आज देवयानी की वापसी पर ही एडिटोरियल है और उन्होंने लिखा है कि ये अधूरी जीत है।
हाँ अधूरी जीत वो ये है।
जी। जी। दैनिक जागरण इन्होंने पेज नंबर छः पर लिखा है देवयानी के।
हाँ असल में संपादकीय पृष्ठ तो पेज फिक्स रहते हैं और ज़्यादातर अब क्या हो रहा है, संपादकीय पृष्ठ आखिर में धकेला जा रहा है।
जी। अंदर जाते जा रहे हैं।
हाँ हाँ अधूरी जीत।
जी जी। पेज नंबर छः पर जागरण का इन्होंने अधूरी जीत का है। अमेरिका अहंकार का शिकार है, ये इनकी एडिटोरियल में बताया गया है। दिलचस्प आज मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगी, एक खबर है टाइम्स ऑफ India में, टाइम्स ऑफ India में ही नहीं बल्कि सभी अखबारों में वो पेज नंबर पंद्रह पर है। फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं उनका अफेयर शायद चल रहा है एक फिल्म स्टार से, वो दिलचस्प है।
हाँ हाँ हाँ
पेज नंबर पंद्रह।
हाँ इसमें भी है जागरण में पेज प्यारा है।
जी। French praise having affair with film star, हालांकि इन्होंने क्वेश्चन मार्क लगाया है।
हाँ
Angered by report in a celeb magazine, Hollande vows Hollande vows legal action for privacy breach. हालाँकि उन्होंने कहा कि प्राइवेसी ब्रीच है मेरी, ये दखल अंदाजी है और मैं
निजता का अधिकार उसमें दखल है।
जी तो रोमांटिक मोमेंट्स दिखाए गए हैं फ्रांस के राष्ट्रपति का।
हम्म। अब ये तो उनके उनका लाइफस्टाइल है। अभी आप इनको बात करें, फ्रांस के राष्ट्रपति की बात कर रहे हैं, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति क्लिंटन को याद करिए।
जी जी जी, उनका अफेयर भी जी जी समय की बहुत समय की कमी है, नहीं तो इस इंटरेस्टिंग खबर पर और चर्चा करते हैं।
हाँ वो तो दुनिया भर में तहलका मचा था। हाँ।
आज इमेज ऑफ the day चुन लेते हैं।
मैं समझता हूँ दैनिक ट्रिब्यून की जो पेज वन पे है, बड़ी मुँह बोलती तस्वीर है।
हम्म जी
अब वो आपकी टोपी के बाद भाजपा की टोपी भी आ गई है।
जी, तो दैनिक ट्रिब्यून पर पेज नंबर वन पर ही जो भगवा टोपी पहन रखी है दिल, दिल्ली में भाजपा के हर्षवर्धन जी।
हाँ हाँ हाँ। आप आप दिलचस्प बात यह है कि टोपी बड़ी लुप्त हो गई थी, कांग्रेस के गांधी टोपी भी चली गई थी।
हम्म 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 जी।
हम बचपन में, I am talking forty nine fifty, तब स्कूलों में हमें टोपी डाल के आना पड़ता, दो दो टोपी होती थी।
हम्म जी जी हम्म हम्म जी, क्लोजिंग का वक्त आ गया।
पर अच्छी बात यह है कि टोपी का महत्व लौट गया है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका सहगल साहब इस चर्चा में शामिल होने के लिए। अखबारों की Coverage पर उम्मीद करेंगे कि अच्छे से चर्चा की होगी जो दर्शकों को पसंद आई होगी। फिलहाल फ्रंट पेज में इतना ही। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।